माटी कुदम करें दिया, माटी जोड़ा, माटी खोड़ा, माटी दास्वा माट कह दी ना कर बटवारा, जीवन का तेरा यही सहारा, रिष्टों का तेरा मौली यही है किनों भाईयों में जमीन का बटवारा होना ही है ना? माटी जिस माटी हमका, रिष्टों की बस दोर यही है, माटी है तेरी पहचा, मत कर बटवारा घर्थी का, भुष्ट कर ना बन अनजाना, बटवारा? यह तो बहुत संदर है, पहन के दिखा, बड़ा दिल खोर कर दिया है सत्वीद में, मैं भी यही सोचती थी मम्मी, पर मेरा सोचना गलत निकला, सतबीर उतनी बुरी भी नहीं है, जितना लोग उसे समझते है, अरे, आपने इतने प्यार से बलाया, तो आना ही था ला, पर आप लोगों ने बहुत आम जाम कर दिया, मुझे तो लगा था कि मुरंडा खरणवाले इसे का दिल नहीं तोड़ते है, यार सिम्रण, कर ले इना डांस, आमें बिचारे का दिल तूट जाना है, सब्सक्राइब जी, पताईए सर् मेरे को उस लड़की का बिवार बड़ा अजीब सा लगा है इचा, वो कैसे? इतने उगली कट गई उसकी पर उसको ऐसे लग रहा था जैसे कुछ हुआ ही नहीं और फिर जैसे उसकी आंखे पलटती जा रही थी मेरे को लगा कुछ ठीक नहीं ऐसा क्यों लगा आपको, सर? मैं, मैं कुछ समझा नहीं दिमागी मिमारी के मरीज अपने लिए तो खतरा होते ही हैं कभी-कभी दूथरों के लिए भी खतरा बन जाते हैं थैंक्यू, ड़क्षाप मैं करता हूं कुछ को के जी हरवान जी, सासी काल रत्तो, देख तु मुझे दुखी मत कर मैं बहुत परिशान हूं पहले भी मैं घर से बाहर जारी हूं अगर तु घर से बाहर निकली ना तो मैं जंदीरों से बांदे ना तरहात पाओं को पिछले गेट से जा रही हूं मैं अभी आती हूं थोड़ी देर में घर में ही रहना रत्तो, ओ रत्तो, आजा रत्तो, आजा हाई रभा, यह कुड़ी ना मुझे पाओगल करके छोड़ेगी पता नहीं कैसे कैसी वाजे आती है इसको चल अंदर जब तक मैं नहीं आती न, यहीं कैद रहना हाई प्रटो ले तौवर ले तू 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 पूरा भीगगे ले पोच ले अपने आपको आजा तू तऊ निहाल सारी तरीफ कर रहे थे तेरी तभी तो तेरी मामी नी मेरी रिष्टा पर पोस्ट कर दें मेरी मुम्मी को रेली? अच्छा तुझे नहीं बता? बाई गॉड बुझे नहीं पता अच्छा तो क्या कहा दोरी मम्मी ने? मम्मी ने कहा सोच के बताएंगे तो तुनी क्या सोचा? इसमें सोचना क्या है? वे, तु शादी के लिए तो नहीं सोच रहा तो इसमें गलत क्या है? देखने हाल पहले तो अपनी पढ़ाई पुरी कर और मुझे अपनी पढ़ाई पुरी करने दे अगर उमने ब्या कर लिया ना ना तो तीरा दिल लगना है वहां पे और ना तो मेरा यहां में दोनों ने ना लटक जाना बीछ में थोड़ा मुस्कुरा दे जान की? मेरे से नहीं ओता हाँ, बता दिये मैं इतना शिर्मा क्यों रही है? थोड़ा सो मुस्कुराने को तो कह रहा है बस मेरे को नहीं आता हाँ तुझे मुस्कुराना नहीं आता? ऐसे मुस्कुराते हैं ले, वोगी तेरी फोटो शूकर है, बड़े ही मुश्किल काम है अपना बीपील काड लाई है ना? हाँ हाँ, वो मैंने कमल बीपी को दे दिया तो ठीक है कमल, इसका फारंबर दे जो मैं गैस एजन्सी सी लाया था और कल जाकर जमक राऊंगा मैं चल जानकी, आ जाएगा तेरा भी गैस कचुला दो-चार दिन में फिर तेरे को आखे नहीं फोटनी पड़ेगी दुए में इसका कोई पैसा तो नहीं लगेगा बीबी जी नहीं नहीं ये सर्कारी स्कीम है परधान मंत्री उच्वला-Йोचना हाँ जिसमेना सर्कार गडरीब और को मुफ्त में गैस सिलंडर देती है इसलिए के सर्कार को फिक्र रहें तुम जैसे गरीब और तो बढ़ी अँछी है सर्कार और भी बहुत कुछ है तुमारे लिए? नहीं जी नहीं, हमें और कुछ नहीं चाहिए बस सेथ बनाई रखे, हाथ पैर चल दे रहे और कुछ नहीं चाहिए हमें इसका भी सवरकार ने पूरा इंतिजाम कर रखा है पर वह मैं तेरे को कल्व बताऊंगा जलवेत होते हाँ, तेरे गैसलेंडर का पंदोवस्त करते हैं शुक्रिया छोटे काके, चल जानकी चलते हैं इनको लहने दो कहां जा रहे हैं? सोचाना कॉलेज होगा मैंने तुझे पहले भी कितनी बार बोला हैं तु एकि सुनता ही नहीं मेरी बात कौनसी बात? यही, कि अब ना तेरा ब्या हो गया कॉलेज वालिज के चक्र छोड़ और ना काम की तरफ ध्यान दे ले बाउजी और ताया जी की जमीन जाएदा तुम लोगों नहीं संभाल ली हैं अगर ध्यान नहीं ना दिया, सब कुछ लूट जाना है तो और क्या करूँ? खेट जाट, ट्रेक्टर चला अराम कर ले दे डैडी जी को अच्छा, मैंने इतना पढ़ लिखने के बाद हली चलाना है और क्लेक्टरी करेगा क्या? नौकरी? यह तो कई बिजनस करूँगा? नौकरी से ना तो तेरा गुजारा होना है और ना मेरा गुजारा होना है जमीन जायदार लूट जानिये वो अलग से रही बिजनस की बाद मेरे डैडी जी का कितना अच्छा काम है और वो कंस्रक्शन का काम भी शुरू कर रहे है उनके साथ काम कर ले तेरा और्मान भी बिजनस वाला पूरा हो जाएगा हाँ, पात तो ठीक कह रहे है काम तो कस्ट्रक्शन कभी बुरा नहीं है लेकिन मैं सोच रहा हूँ ना, एक रॉक्षाप डाल लो वह पूरे पिंड में नहीं है कोई वर्कशाप ही डाल ले, कुछ तो कर ले तो किसके साथ जाएगी और बहुत है, मुझे लजाने वाले पच्चे और क्या वह ऐसा मत करीगी वह ना, ना, मैं घर का रहूँगा ना, घर का अरे मम्मी जी तेरे साथ जो कुछ भी हो, तो मेरा कोई दोश नहीं था मेरे तेरा दिल दुखाना नहीं चाहता था सोच, अगर अगर अमरा बेया हो जाता तो हमारी जिंदेगी बरबाद हो जानी थी मैं भी हो सब कुछ भूलने के कोशिश कर रही हूँ जो मेरे साथ हुआ देखो अजीब नहीं लगता क्या? यही हरजीत सारा दिन सोता रहता है बटवारा बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मुवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीच? कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेशक्य देंगे जवाब देखिए हेलो किसान लाइव सुमबार से शुक्रवार शाम छे बजे बटवारा बनवीर, सत्पीर का है? देखा? जी वोर सोई में हैं, बुलाउं नहीं, जाने जाने, बाकी करवाले? जी, मम्मी और दादी सिम्रन के साथ गुर्दवारे गई है बाउजी सुबाई निकल गए थे कमल कॉलेज गई है और हरजीत सो रहा है और जडनेल वो भी सुबाई निकल गए थे मेरी मोटर साइकल ले गया हो ना? जी, आपको कुछ चाहिए था? नहीं, कुछ नहीं मनवीर जी मैं तरहा दिल दुखाना नहीं चाहता था जी, कोई नहीं दादी ने विना मेरी मर्जी के तेरे साथ तिष्टा तैकर दिया सोच अगर हमारा बेया हो जाता तो हमारी जंदेगी बरबाद हो जानी थी मैं भी वो सब कुछ भूलने के कोशिश कर रही हूं मेरे दिल में तेरे लिए कभी कोई दूसरा ख्याल नहीं आया मेरे लिए जैसे कमल है सिम्रा ने वैसी तू है जी जा कुछ रहे सत्वीर तू यहां पराठे बनारी और तेरे वाला कपका निकलिका ट्रैक्टर लेके अच्छा तू जाने दे कम से कम एं गुडबाई किस तो कर देती कितने अरोमाणों से पोछ रहे थे जेट जी मनवीर, सतबीर किधर है अच्छा जैसे जर्नैल तो तूझे गुडबाई किस करके जाता हो तूझे क्या पता, करके जाता हो हा, मनवीर कितनी बेशर्ण है तू मुझे तो लगा था रोपड़ वाले शरीव होते हैं अब पुछ तो तेरी संगत कासर हो नहीं है ना अगर मेरा पर्चामा भी तुझ पर पढ़ गया ना तो ठा हो जाने है तेरी जिंदगी अच्छा चलिए प्रांठे देख कितने हो गए पांच हो गए हरजीत ही ढएगया ना परांठे खाने से दो और बना देती है हरजीत के लिए 7 परांठे जाद नहीं हो जाएंगे उसे ना मेरे हाथ के आलू वाले परांठे बहुत पसंद है फिर भी 7 आलू के परांठे मनवीर अगर ऐसे सुसुराल में देवर के प्रांठे गिनेगी न तो सास ले कहना है बहु आते ही मेरे लड़की की रोटियां गिनने लगी अब नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही कह रही थी अच्छा चल जा देख के हर जीत उठा कि नहीं आज पल सारा सारा दिन सोया रहता है हर्जीत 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 उठा हर्जीत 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 उठा हर्जीत हर्जीत उठा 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 हर्जीत तू अब इतक सो रहा है क्या है भापी, सोने देना और कमरे का देख तू ने क्या हाल बना रख है यह मेरा कमरा धोड़ी है स्टोर है घर का मेरे कमरे पर तो तुमने कफजा कर लिया अच्छा तो तो यह क्यों नहीं कहता कि तुझे घर के स्टोर का मालिक बना दिया है मुझे नहीं बनना कोई मालिक तुछी बन जा क्या है क्यों उठाया मुझे बड़ी भावी ने प्रांठे बनाया तेरे लिए चला आजा गरम-गरम खाले यह तो क्या कर रहे है स्कूल जाना है ने, यह तो कहीं नहीं दो ना हे और भावी नास्ता हो गया ना नमस्ते ना गूज़ मॉक्सक्र कोई नौर्निंग भाब भी हुँ तेरी कोई नौक कर नहीं अब देना है तो दो नहीं तो में जा रहा हूँ अच्छा तु बाहर बैठ मैं ले के आप दीओ नहीं यहीं ठीक है रहने दो प्रॉंटे नहीं भागे नहीं जा रहे हैं अराम से खा ले देर हो जा मुझे यह ले दूद ले फोड़ी नहीं जल्दी उठ जाया कर सुबह ब्रस भी किया है तो लिक नहीं पुर्ला कर लिया थास मेरे थैंक्यू भाबी अरे वा तुम्हारे यह थैंक्यू भी बोलते हैं मुझे तो आज पता चला तेरे से बहस करने का टाइम निया मेरे पास अच्छा अच्छा बड़ी जल्दी है तुझे तु तो कह रहा था स्कूल जाने से पहले जानकी के एक गैस के कनेक्शन के कागज जमा करवाने है तुने हाँ रख ली है मैंने बैग में लोटते हुए क्रादू का जमा जानकी नहीं आई आई आज आती हो अच्छा सतबीर एक बात पूछू तुस्से हाँ हाँ पूछ तेको अजीब नहीं लगता क्या यहीं हरजीत सारा दिन सोता रहता है ना मूद होता है ना ब्रश करता है और मैंने कभी उसे बाथरूम जाते भी नहीं देखा इतना इतना खाना खाता है वो जाता कहा है जवान लड़का है तू फिकर मत कर जवान ने में कुमारी रहती है अपने आप सब ठीक हो जाएगा टाइम से ड़ी आपको लगता है कि मेरा उस नौकरानी की पेटी के साथ कोई चक्कर है देख जस्पीर दूआ वहीं उठता है जहाँ बड़ी बहुत आग इस अनबलीवबल डाड़ी आप मुझे छोड़को और उस पागल रत्वे विश्वाश कर रहे हो इससे अच्छा मुझे दिली भेज़ दीजे ये क्या है तेरी बिमारी का इलाज बढ़वारा गावों और पिछरे क्षेत्रों में सरकारी योजनाओ के जानकारी पहुँचा देश में कौशल और क्रमता विकास कर ग्रामीनों को सामाजिक बदलाव और विकास से जोडने की दूरदर्शन किसान के पहल चौपाल चर्चा देखे सोमवार से शुक्रवार सुभा नौ बजे बढ़वारा अबी तक तो ग्यानी जातो रहा हूं क्या हो गया हाथ मुग तो दो लेता कपड़े तो बदल लेता इनीवे सौया और उनी जारे स्कूल ठीकी तुह है कल तो बदले थे लग हरजीत जाते वे ना फॉर्म जमा करा दे ना जानकी का हाँ हाँ करा दूँगा अमर्जीत, मुझे तेरे इस बेटे हर्जीत का ना कुछ समझ नहीं आता हाँ बेबे, मुझे भी बहुत चिंता रहती है यह ना कुछ बदर सा गया है हाँ दाती, आपको पता है, आजकल तो इसको भूख भी बहुत लगती है सारा दिन कुछ न कुछ खाने को मांगता रहता तो भूख लगती है तो अच्छी बात है ना दिया कर खाने को, जवान लड़का है बेबे, खाता तो है, जाता कहा है शरीर देखो उसका, सूखता जा रहा है और रंग बिल्कुल पीला पड़ गया हाँ, यह तो मैंने भी देखा एक काम कर, जे बादाम खोलके दूद में पिलाया कर देखना, ताकत भी मिलेगी और शरीर परपड़िया बन जाएगा जी विवभर बड़ इवनिंग धाड़ी बड़ इवनिंग भड़ा एड़ इडविशन हो गया तेरा? पर तेरी माँ जाती है कि तू दिल्ली वापस दिला जाए पर डैडी वो शायद प्रतों की बात को लेके तुरा फिकर मंद है डैडी आपको भी ऐसा लगता कि उस पागल ने जो कह दिया उसकी बात पर विश्वाश करके आप मेरे को दिल्ली भेजना चाहते हैं देख जस्प पर वो बच्ची से जवान हुई तुरा ने तेरी कौन सी बात का क्या मतलब निकाल गए थी? मैं आपकी कसम खा के कह रहा हूं कि मेरी उससे कोई बात नी हुई वो पता नी क्या अपने आपसे कहानिया बना रही है यही तो मैं कह रहा हूं एक जवान लड़की भला जान हम तिरे साथ ही इट्स अन्बलीवबल डाड़ी आप मुझे छोड़का और उस पागल रत्तु पे विश्वाश कर रहे हो इससे अच्छा मुझे दिली भेज दीजे परकाश क्या है कुछ नहीं बस ऐसे ही धिरवाज क्यों मारी फिर पिटवाना अपने भाई से वो तो उस दिन तुम मेरी बेहन के जुमके ले गया था इसलिए बुलाना पड़ा मुझे उससे चल छोड़ना बड़ा चालू है तू काम होता है तो पीछे पीछे गूमता है पिल्ले की तरह तुम हिलाता हुआ काम निकल जाता है तो भाई को लेकर आजाता है पिटवाने के लिए तू चुपकर तेरे से बात निकर रहा मैं हाँ बोल क्या बात है कुछ नहीं बस ऐसे ही तू दिखिया मैंने वाज मार दी इतने साल की पराणी दोस्ती है इसलिए लिहाज कर दिया बनना ये तो कहता था जलते हैं लड़की लेके और देते हैं तेरा सिरोर तेरे उस वीर का फिर फोड़ा क्यों नहीं बात नहीं बढ़ानी थी मेरे को पुलिस बाड़ों ने हेलिकॉप्टर बना दिया था आज तक जाद है टांगे चोड़ी करकर चलता हूँ मैं भी तो फस गया था अलिकॉप्टर तो नहीं बना तेरा ताद दिन तक पेट नहीं साफ हुआ था सच यार पता नहीं क्या हो गया है हफते बर से मेरा भी पेट साफ नहीं हुआ देख कैसे फूल गया है पर भूग इतनी लगती है कि पूछा मत मन करता है खाते रहो और सोते रहो है इलाज मेरे पास तेरी इस नमारी का सच बताना चल रहने दे मेरे को नहीं बताना तेरे को कल को फिर आजएगा भाई को लेके सच बाने के लिए नहीं लाओंगा तेरी कसम वो तो बेहन के जुमके थे तेरे पास इसलिए बताना पड़ा पताना क्या कह रहा था तू है एक गोली निगलते ही जन्नत की सैयर ना हुई तो मेरा नाम बदल दे ना रहने दे मेरे को नी करना कोई ना शावशा चल सोड तेरी मार जी जवर दस्ति थोड़ी है चल दखा तो सही क्या है यह क्या है तेरी बिमारी का इलाज है 200 रुपे की है 200 रुपे की एक गोली एक ही काफी है चन्नत की सैर के लिए सब कुछ भूल के तुने अच्छे से ग्रेष्टी संभाद ली दादी दूसरों कोई रास्ता भी तो नहीं था मेरे बास इस बात का क्या लखने की ज़लूरत है इस प्रिष खुदको को नक्सान ना पहचा लेते हैं यह खुद को? कभी-कभी ऐसे म्रीज खुदको भी नक्सान पहचा लेते हैं न्या तुम्हें नहीं लगता तुम लोग रतों के साथ ना इंसाफी कर रहे हो मतलब? हो सकता न, वो सच बोल रही हो अगर मेरे घर वालों ने तेरे साथ देख भी लिया ना तो टांगे तोड़ देनी है मेरे वीरों तेरी भी और मेरी भी माती है तेरी पहचान मत कर पट वारा धर्ती का भुष्ट कर नावन अन्जान